Hello friends, welcome to Plant Science Forum. और आज हम बात करेंगे plant fossilization के बारे में, उसके प्रोसेस और टाइप्स। ये fossils होते क्या है, ये fossils आते कहाँ से है, इनको बनने के लिए कौन-कौन सी प्रोसेस साइंटिस्ट लोगों ने एज ए थ्योरी प्रपोज की है और इसके टाइप्स क्या होते हैं। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहा है ये कौन सा फॉसिल है, ये बनता कैसे है, ये सब हम अभी आने वाली स्लाइड्स में डिटेल में बात करेंगे। अब fossils की स्टडी के पहले बात कर लेते हैं अर्थ की जर्नी के बारे में। जैसा कि आपको पता है, आपने सुना होगा अब तक कि ये जो यूनिवर्स है, इस यूनिवर्स का डेवलपमेंट हुआ था बिग बैंग से। ये जो है ये है बिग बैंग का एक्सप्लोजन जो बिलियंस ऑफ ईयर्स पहले हुआ था। बिग बैंग के साथ में बहुत ही कुछ सालों बाद में फिर हुआ हमारे सोलर सिस्टम का डेवलपमेंट। सोलर सिस्टम में अर्थ है, अर्थ पहले एक गैस का गोला था सिर्फ, उसका कंडेंसेशन हुआ और फिर धीरे धीरे अर्थ की डेवलपमेंट हुई। पहला जो सजीव निर्माण हुआ था वो पानी में निर्माण हुआ था और उसी के बाद में धीरे धीरे सजीव सृष्टि का निर्माण हुआ और आज हम देख सकते हैं कि कितना कॉम्प्लेक्स सिस्टम बाहर डेवलप हुआ हुआ है। जैसा कि मैंने यहाँ पे एक रेड एरो दिखाया है, वो रेड एरो करस्पॉन्ड करता है एक डायनासोर के टाइम को। आपने डायनासोर के बारे में तो सुना भी होगा, उसकी मूवीज़ भी देखी होगी। तो ये सब जो मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले था पृथ्वी पे, वो सब हमको मिलता है fossils के रूप में। अब ये गया कहाँ पे? क्योंकि इतने सालों से पृथ्वी पे अलग-अलग तरह के नेचुरल डिज़ास्टर हुए हैं, अलग-अलग डिस्ट्रक्शन हुए हैं, उसी के साथ में अलग-अलग टाइम पे जो सजीव थे उस टाइम पे जो कुछ भी लाइफ फॉर्म्स थे पृथ्वी पे, वो धीरे-धीरे नष्ट होते गए। आप यहाँ पे इमेजेस में देखिए, जो फर्स्ट और सेकंड है, these images correspond to volcanic eruption, third is the forest fire, fourth is the asteroid, fifth flooding, sixth tsunami, seventh is the tornadoes, eighth is the earthquake, nine is the thundering, lightning and storms etcetera. इस तरीके से जो कुछ भी नेचुरल डिजास्टर होता है, उस नेचुरल डिजास्टर की वजह से उस टाइम पे जो कुछ भी लाइफ फॉर्म्स थे वो लाइफ फॉर्म क्या एक्सटिंक्ट हो जाते हैं और लाखों करोड़ों साल बाद वो एज ए फॉसिल देखने को मिलते हैं। जैसा कि रिसेंट पास्ट में अगर देखेंगे तो अमेज़न फायर हुआ था, फिर ऑस्ट्रेलिया में फायर हुआ था, केदारनाथ में केरला में फ्लड हुआ था। इस तरीके से जो कुछ भी नेचुरल डिजास्टर आते हैं उसके साथ में जो ऑर्गेनिज्म बरीड हो जाते हैं पृथ्वी के पृथ्वी के अंदर, वो हज़ारों सालों बाद एज ए फॉसिल देखने को मिलते हैं। अब ये जो हम फॉसिल फॉसिल बोल रहे हैं, इसका मीनिंग क्या है? ये एक लैटिन वर्ड से लिया गया है जिसका मीनिंग है टू डिग अप, मतलब खोद के निकालना। फॉसिल जो कुछ भी है वो जनरली हमको खुदाई के दौरान मिलते हैं। अगर कहीं पे खुदाई के दौरान रिपोर्ट मिल गया कि यहाँ पे फॉसिल है तो धीरे-धीरे उसको वहाँ से रिकवर किया जाता है। वो एक तो किसी ऑर्गेनिज्म का रेमनेंट्स रहेगा, रिमेन्स रहेगा, या फिर उसका impression मिल सकता है एज ए प्रिंट ओनली।
ये प्री हिस्टोरिक टाइम से मिलता है, किसी पत्थर के बीच में एम्बेडेड होगा, बीच में घुसा हुआ मिलेगा या फिर पेट्रीफाइड फॉर्म में मिलेगा। जनरली ये जो पत्थर मिलते हैं वो है सेडिमेंट्री टाइप्स के, these are called as sedimentary rocks. Second और थर्ड इमेज में देख देखिए आप, लेयर बाय लेयर आपको दिखाई दे रहा है, मतलब एक लेयर किसी टाइम को करस्पॉन्ड करता है, रिप्रेजेंट करता है। फिर हज़ारों साल बाद वो नीचे दब गया, उसके ऊपर दूसरी लेयर आ गई, वो लेयर उसको प्रेशराइज करती है, कंप्रेस करती है। हज़ारों लाखों सालों की ये जियोलॉजिकल प्रोसेस के साथ में सेडिमेंट्री रॉक डेवलप होता है। और ऐसे हज़ारों लाखों के साल में जब भी कोई ऑर्गेनिज्म उस लेयर में दब जाता है, उसके ऊपर नई लेयर बनती जाती है, फिर वो ऐसे सेडिमेंट्री रॉक्स में एज ए फॉसिल मिलेगा। अब हम पर्टिकुलरली बात करते हैं पैलियोबॉटनी के बारे में, मतलब फॉसिल बॉटनी के बारे में। यहाँ पे आपको दो स्पेलिंग दिखाई दे रहे हैं, कोई भी स्पेलिंग लिखिए कोई प्रॉब्लम नहीं, दोनों भी बराबर है। पैलियोबॉटनी मतलब क्या कि recovery and identification of plant remains अब फ्रॉम जियोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट। अगर कहीं पे रिपोर्ट मिलता है कि यहाँ पे fossils हैं तो फॉसिल को वहाँ से पूरा ढूंढ के निकालो, उसको आइडेंटिफाई करो कि ये कौन से प्लांट ग्रुप का है। अलगी, जनरली अलगी तो मिलता नहीं, लेकिन फिर भी अलगी ग्रुप है, या फिर ब्रायोफाइट्स है, टेरिडोफाइट्स है, जिम्नोस्पर्म है, एंजियोस्पर्म है, कौन से प्लांट ग्रुप को बिलोंग करता है, या फिर उस ग्रुप में से कौन सा जीनस है, फैमिली है, या फिर कौन से प्लांट का बॉडी पार्ट कौन सा है। इसको देखते हैं कि कौन से जियोलॉजिकल टाइम से ये आया है। फिर उसके हिसाब से उसका पूरा बायोलॉजिकल रिकंस्ट्रक्शन होता है कि उस टाइम पे उस ऑर्गेनिज्म को ज़िंदा रहने के लिए एटमॉस्फेरिक फैक्टर, एडाफिक फैक्टर क्या रहे होंगे। और एक बार वो पूरा ऑर्गेनिज्म डेवलप हो गया, उसके सभी पार्ट असेंबल्ड हो गए, फिर उस प्लांट की इवोल्यूशनरी हिस्ट्री के लिए भी मदद होती है। अगर हम ये पता करते हैं कि वो प्लांट जो फॉसिल में मिल गया वो कौन सी फैमिली को, जीनस को, ऑर्डर को बिलोंग करता है, और अगर वो फैमिली जीनस आज भी अवेलेबल है तो मतलब हम देख सकते हैं कि आज के कॉन्टेक्स्ट में डेवलपमेंट के हिसाब से, कैरेक्टरिस्टिक डेवलपमेंट के हिसाब से क्या-क्या इवोल्यूशनरी चेंजेस उस प्लांट में आए हैं। इसके हिसाब से हम देख सकते हैं कि इवोल्यूशन में वो पर्टिकुलर फैमिली में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। हमको एक तो plant fossil मिलते हैं या फिर एनिमल फॉसिल मिलते हैं। As compare to plants animal fossil थोड़े ज़्यादा मिलते हैं, क्योंकि एनिमल्स में स्केलेटन सिस्टम होता है जो ऑलरेडी एक मिनरल डिपोजिशन का सिस्टम है, उसकी वजह से एनिमल फॉसिल का number as compare to plant ज़्यादा मिलता है। प्लांट में स्केलेटन सिस्टम होता नहीं, मिनरल डिपोजिशन नेचुरली कम होता है, इसलिए प्लांट के fossils थोड़े कम मिलते हैं। कुछ fossils माइक्रो होते हैं तो कुछ मैक्रो होते हैं। माइक्रो fossils में स्पोर्स या फिर पोलन ग्रेन्स आएंगे। अगर पोलन ग्रेन की बात करते हैं तो पोलन ग्रेन में एक्साइन और इंटाइन होता है। ये दोनों लेयर के बीच में स्पोरोपोलेनिन नाम का एक केमिकल होता है जो बहुत ही एक कॉम्प्लेक्स बायोपॉलीमरिक स्ट्रक्चर है।
जिसका केमिकल नेचर अभी तक पूरी तरीके से पता नहीं चल पाया है, ऐसा बहुत सारे रिपोर्ट्स में आपको मिलेगा। ये स्पोरोपोलेन की वजह से पोलन डिग्रेड होते नहीं और इसकी वजह से वो आज भी fossils में हमको देखने को मिल सकते हैं। और जो साइज़ में बड़े हैं उनको बोलेंगे मैक्रो fossils या फिर मेगा fossils. अब ये जो fossils है इनको बनने के लिए उस टाइम पे एटमॉस्फेरिक कंडीशन या फिर फिजिकल कंडीशन क्या रही होगी, क्या ज़रूरी है उस टाइम के हिसाब से। अगर कोई ऑर्गेनिज्म डेथ हो जाती है, ऑर्गेनिज्म की डेथ हो जाती है, वो मरता है, तो अगर वो जल्दी के जल्दी दफना दिया जाता है या फिर बरी होता है तभी उसका फॉसिल बनेगा, क्योंकि अगर वो ऑर्गेनिज्म नेचुरल एनवायरनमेंट में रह गया तो उसके ऊपर स्कैवेंजर्स का अटैक होगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक होगा, उसकी वजह से वो ऑर्गेनिज्म का ऑर्गेनिक मैटर डिग्रेड हो जाएगा, सेलुलर डिटेल्स नहीं मिलेंगे। इसलिए ये ज़रूरी है कि वो ऑर्गेनिज्म की नेचुरल डेथ नहीं होनी चाहिए। अगर कोई नेचुरल कैलामिटीज़ आती है, डिज़ास्टर होता है, एबनॉर्मल डेथ होती है, तभी वो ऑर्गेनिज्म बरी होता है। जैसे फ्लड आ गया, सुनामी आ गया, भूकंप आ गया, ऐसी कंडीशन में अगर ऑर्गेनिज्म की डेथ होती है तभी वो वो नेचुरली दफना दिए जाते हैं। उसको ऑर्गेनिज्म को नेचुरल डिके से दूर रखना है, मतलब उसका डिकम्पोजिशन नहीं होना चाहिए। अगर वो कोल्ड वाटर में, एसिडिक वाटर में डेथ होती है तो fossilization को फेवर करता है, क्योंकि कोल्ड वाटर में, एसिडिक वाटर में माइक्रोब्स का डेवलपमेंट नहीं होता, तो नॉर्मली डीके नहीं होगा, उसकी बॉडी बरीड हो जाएगी और वो fossils पे कन्वर्ट हो सकता है। और ये सब चीज़ें फेवरेबल रहती है वैलीज़ में, लेक बेसिन में या फिर एस्चुरीज में। वैलीज़ मतलब जहाँ पे दो बड़े-बड़े पहाड़ों के बीच में एक ऐसी बारीक, बारीक बोलने से अच्छा है कि एक वैली के जैसा स्ट्रक्चर डेवलप होता है, जैसा केदारनाथ में हुआ था कुछ सालों पहले। पॉन्ड में, लेक बेसिन में, जहाँ पे सेडिमेंटेशन, सिल्टेशन एक कंटिन्यूस प्रोसेस रहती है। एस्चुरीज मतलब क्या हो गया, जहाँ पे समंदर और नदी ये दोनों जहाँ पे मिलते हैं वहाँ पे भी सिल्टेशन और सेडिमेंटेशन एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। अगर ऐसे कंडीशन में किसी की डेथ होती है तो वो फॉसिल में कन्वर्ट हो सकता है। और इन सभी फिजिकल फैक्टर के साथ में एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि टाइप और नेचर ऑफ स्पेसिमेन, वो ऑर्गेनिज्म कौन था और कैसे था। अगर वो ऑर्गेनिज्म उसका बॉडी पार्ट थोड़ा हार्ड है तो वो जल्दी फॉसिल में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर सॉफ्ट टिश्यूज़ है तो फॉसिल में कन्वर्ट नहीं हो सकता, क्योंकि धीरे धीरे organic matter soft tissue degrade हो जाएगा, उसका प्रिंटिंग या फिर फॉसिल बनना थोड़ा मुश्किल जाता है। अब ये जो process of fossilization है, साइंटिस्ट ने इसको दो थ्योरी प्रपोज किए हैं। पहली है रिप्लेसमेंट थ्योरी। रिप्लेसमेंट थ्योरी में बोला है कि जो ऑर्गेनिक मैटर, जो ऑर्गेनिज्म बरीड हो गया है, उसमें हाइड्रोलिसिस और वेदरिंग की वजह से जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है वो निकल जाते हैं और वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस में मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल मिनरल्स की रिप्लेसमेंट होती है। सॉइल में, सैंड में, सिल्ट में, क्ले में जो कुछ भी सेडिमेंटेशन प्रोसेस चल रही है उसमें जो कुछ भी मिनरल आयंस प्रेजेंट रहते हैं, कैल्शियम हो गया, फॉस्फेट हो गया, ये सभी जो मिनरल आयंस हैं वो सभी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को रिप्लेस करते जाएंगे और फॉसिल का स्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये हो गया एक स्टेम का स्ट्रक्चर। इसमें आपको सेलुलर डिटेल्स दिखाई दे रहे हैं। इसमें अगर रिप्लेसमेंट होता है मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल तो उसकी वजह से एक ऐसा स्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा। ये आता है रिप्लेसमेंट थ्योरी के under. Second theory is infiltration theory. अगर इनफिल्ट्रेशन थ्योरी की बात करते तो आप पहले इनफिल्ट्रेशन और प्रेसिपिटेशन ये वर्ड को समझ लो। प्रेसिपिटेशन मतलब क्या कि ऐसे बारिश जैसे होना, इनफिल्ट्रेशन मतलब उसको नीचे चला जाना। अब फॉसिल में इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है? अगर फॉसिल की बात देखते हैं तो हो सकता है कोई ऑर्गेनिज्म मर गया जो बहुत ही नीचे लेयर में दब गया। अगर यहाँ पे मरता है तो ऑर्गेनिज्म की जो सेल वॉल है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उस पर परफोरेशन डेवलप हो जाएगा, मतलब उस पर गड्ढे बन जाएंगे। गड्ढे बनते हैं तो सॉइल में, सिल्ट में जो ऊपर सेडिमेंट की लेयर डेवलप हो रही है उसमें से जो मिनरल आयंस है वो धीरे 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 क्या हो जाएंगे, वो ऑर्गेनिज्म के बॉडी में एंट्री करेंगे। वो ऑर्गेनिज्म की बॉडी में एंट्री करते हैं मतलब क्या हो रहा है, उसमें इनफिल्ट्रेशन हो रहा है। और ऊपर से आ रहे हैं मतलब क्या, सिल्ट लेयर से आ रहे हैं, सेडिमेंटेशन से आ रहे हैं, मतलब प्रेसिपिटेशन हो रहा है। तो प्रेसिपिटेशन और सिल्टेशन और इनफिल्ट्रेशन, इनकी वजह से क्या होता है, फॉसिल डेवलपमेंट में हेल्प होता है। अब ये जो कुछ भी कार्बन मैटर प्रेजेंट रहता है ऑर्गेनिक बॉडी में, उसका कार्बोनेट्स कन्वर्ट हो जाता है with calcium and magnesium, calcium carbonate, magnesium carbonate. Now steps of fossilization. अब कंडीशन देख ली हमने, थ्योरीज देख ली, उसी की जैसा थोड़ा सा स्टेप्स ऑफ fossilization है। अगर आप ये फर्स्ट इमेज देखते हैं, फर्स्ट इमेज में क्या है कि ये कोई फ्रेश ऑर्गेनिज्म है जो एक अननेचुरल डेथ मर गया और सून आफ्टर डेथ वो डेड हो गया। डेड होने के बाद में इसमें आप ये ग्रीन स्ट्रक्चर देखिए, ये क्या है? सेडिमेंटेशन। धीरे धीरे फाइन सैंड और क्ले मड इस पर डिपॉजिट होते जा रहा है। डिपॉजिट सिर्फ ऊपर की बॉडी से नहीं बल्कि नीचे भी उसका डिपॉजिशन होना चाहिए, तभी वो पूरी तरीके से कंप्रेस होते जाएगा। फिर उसमें सेडिमेंटेशन हो गया, धीरे धीरे लेयर बाय लेयर बहुत सारी डेवलपमेंट हुई और वो ऑर्गेनिज्म नीचे नीचे कंप्रेस होते गया और बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में चला गया, जहाँ पे हाई टेम्परेचर और प्रेशर ज़्यादा रहता है और इवेंचुअली वो सब रॉक में कन्वर्ट हो जाता है। जब कभी रिपोर्ट मिलता है कि यहाँ पे फॉसिल हो सकते हैं तो उसको फिर से डिगअप किया जाता है और वो ऑर्गेनिज्म को रिस्ट्रक्चर किया जाता है। So this is how in various step fossils are formed. Now on that basis there are different kinds of fossil. One is the impression, compression, petrifaction और you can say petrification, molds, cast, coal and amber. अभी इनको वन बाय वन डिटेल देखेंगे। Impression, अब impression मतलब क्या है? The type in which print और image of external surface is visible on rock. इसमें कोई भी सेलुलर डिटेल्स नहीं मिलेगा, कोई भी ऑर्गेनिक मैटर इन्वॉल्व नहीं रहता है। जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हैं, अगर डेंटिस्ट के पास में गए होंगे तो डेंटिस्ट क्या करता है, क्ले और मड में, क्ले और मड नहीं, उनका एक स्पेसिफिक क्ले रहता है, वो दांतों के ऊपर लगाएँगे, दांतों का ऐसा एक impression बनेगा। ये impression की वजह से वो डेंटिस्ट समझ सकता है कि दांतों में कहाँ पे डिफॉर्मेलिटीज़ है, कहाँ पे गड़बड़ हुई है, कौन सा दांत अच्छा है, कौन सा ख़राब है। मतलब यहाँ पे सिर्फ एक प्रिंट और इमेज ली जा रही है। वैसा ही होता है फॉसिल के साथ में। अगर किसी रॉक पे, अगर किसी रॉक पे यहाँ पे अगर कोई प्लांट मटेरियल प्रेस हो जाता है तो सिर्फ उसका एक इमेज बन जाएगा, उसका कोई भी सेलुलर डिटेल्स और ऑर्गेनिक मैटर नहीं मिलेगा। Now come to second type, compression. Compression के जो स्टेप्स है वो आपने इसके पहले देखी होगी प्रीवियस स्लाइड्स में, अभी फिर से उसको रिवाइज करते हैं। Compression is the most common type of fossils. और compression में जो कुछ भी होता है उसमें हमको कुछ सेलुलर डिटेल्स भी मिलते हैं, जैसे एपिडर्मल हेयर्स हो गए या फिर स्पोर्स हो गए। अब इसमें होता क्या है, फर्स्ट इमेज में देखिए, कोई ऑर्गेनिज्म मर गया, वो एक पॉन्ड जैसी सिस्टम में है, फिर इसके ऊपर पानी चढ़ गया, पानी के साथ में सिल्टेशन होगा, सेडिमेंटेशन होगा और धीरे धीरे उसके ऊपर एक लेयर बाय लेयर डेवलपमेंट होती जाएगी। और ये जो प्रोसेस आपको दिखाई दे रही है, ये प्रोसेस इकोलॉजिकल सक्सेशन में भी आपने शायद कहीं पे पढ़ी होगी। अब धीरे धीरे वो ऑर्गेनिज्म नीचे दब गया। दबते दबते क्या हो गया कि उसकी बॉडी में जितना भी वाटर कंटेंट था वो सब स्क्वीज आउट हो गया, बॉडी फ्लैटेंड हो गई, उसकी बॉडी कंपैक्ट हो गई, क्योंकि उसके ऊपर इतना सारा सेडिमेंटेशन का प्रेशर और हाई टेम्परेचर है कि वो सभी के सभी एक कार्बोनेशियस फिल्म में कन्वर्ट हो जाएगा। और कार्बन की फिल्म बन गई तो सिर्फ वहाँ पे एक ओरिजिनल आउटलाइन मिलती है, सेलुलर डिटेल ज़्यादा नहीं मिलती। फिर भी compression में कुछ सेलुलर डिटेल्स मिले हैं जैसे एपिडर्मल हेयर्स और स्पोर, जो एक यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर होते हैं। Multicellular structure as it is organ structure नहीं मिलता है। अगर आप इन सभी इमेजेस को देखते हैं तो आपको यहाँ पे ये इमेजेस पत्थर के ऊपर से थोड़ी सी उभरी हुई दिखाई देगी। मतलब क्या है कि इसमें एकदम माइक्रो लेवल तक कोई एपिडर्मल हेयर या स्पोर्स प्रेजेंट है, क्योंकि ये क्या है, compression से बने हैं। Next is the petrification and और you can say petrifaction. These are the best type of fossils. इसमें क्या है, external as well as internal सभी स्ट्रक्चर देख सकते हैं। इसमें भी मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल रिप्लेसमेंट होता है। जैसा कि आप इस इमेज में देखिए, यहाँ पे ये कोई वुडलॉग है, इसमें धीरे धीरे जो अलग अलग लेयर डेवलप हुई है ऊपर सेडिमेंटेशन की, उसमें से क्या आ जाएगा, मिनरल्स डिपॉजिट होते जाएंगे। कुछ मेम्ब्रेन में जाएंगे, कुछ मेम्ब्रेन को ट्रांसफ़र होके नीचे सेलुलर डिटेल्स में, कॉर्टेक्स में, पैरेन्काइमा में, जाइलम, वेसल्स, सब जगह पे जाके डिपॉजिट हो जाएंगे। तो अगर इसमें अंदर भी मिनरल आयंस एंट्री कर रहे हैं तो इंटरनल स्ट्रक्चर डेवलप होगा, और जो ऊपर मिनरल आयन डिपॉजिट हो रहे हैं उसके ऊपर वजह से एक्सटर्नल स्ट्रक्चर डेवलप होगा। तो इसमें molecule to molecule of replacement हो रहा है बाय मिनरल्स। इसमें जनरली सिलिका, कैल्शियम और मैग्नीशियम का डिपॉजिट मिलता है। ये देखिए यहाँ पे एक वुड लॉग है, ये भी फिर से एक वुड का स्ट्रक्चर है। इस तरीके से आप external as well as internal structure देख सकते हैं। अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखते हैं, यहाँ पे ग्रोथ रिंग्स भी देखने को मिलती है। तो इसके ऊपर से हम ये बता सकते हैं कि ये प्लांट जब फॉसिल में कन्वर्ट हो रहा था या फिर जब मर गया था तब इस प्लांट की एज क्या होगी। ना ये इमेज है किसी जिम्नोस्पर्म के कोन की। इस तरीके से petrification या petrifaction में internal as well as external structure भी मिलते हैं। Now fourth is the mould. अगर मोल्ड टाइप का फॉसिल बनना है तो वो पार्ट ऑर्गेनिज्म का हार्ड चाहिए। जैसा आप इस इमेज में देखिए, इसमें अगर आप देखते हैं तो ये कोई आदमी काम कर रहा है, ये कोई सेडिमेंट हो गया और ये एक सेडिमेंट हो गया। अगर ये बॉक्स को पैक कर देंगे तो ये जो इसके हाथ में जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, इसका यहाँ पे सिर्फ एक हॉलो कैविटी बन गया है। इस तरीके से जो molds है, molds are nothing but the fossils of hollow और कैविटी।
इसमें जो हार्ड ऑर्गन हार्ड पार्ट है ऑर्गेनिज्म का, वो सेडिमेंट के बीच में दब जाएगा और धीरे धीरे वो डीके और डिजोल्व हो जाएगा। उसमें कुछ नहीं, सिर्फ एक हॉलो कैविटी बचेगी। अभी जो फिफ्थ है कास्ट, ये कास्ट बनता है मोल्ड की वजह से। इसमें क्या है, ये देखिए, ये एक फेमस इंडियन स्वीट है। इसमें जो ग्रीन प्लेट जो है, ये ग्रीन प्लेट आप समझ लिए लीजिए कि ये मोल्ड है। अब मोल्ड मतलब क्या, ये ग्रीन प्लेट के अंदर एक कैविटी बन गई, मतलब मोल्ड बन गया। अब इस कैविटी में हम जो कुछ भी स्वीट मटेरियल है उसको डिपॉजिट करते हैं और उसकी वजह से एक ऐसा स्ट्रक्चर हमको मिलता है। ये स्ट्रक्चर मतलब क्या हो गया, कास्ट हो गया। ये इस, ये जो कास्ट है ये इस कैविटी का एक थ्री डी व्यू है, three D view of an organ. So cast they are nothing but they are developed from the molds. और इसमें कोई भी ऑर्गेनिज्म का एक्चुअल पार्ट इन्वॉल्व नहीं रहता है। इसमें क्या है, पहले हॉलो कैविटी डेवलप हो गई थी, अब उस हॉलो कैविटी को मिनरल की वजह से एक डिपोजिशन हो गया और एक स्ट्रक्चर डेवलप हो गया। यह हो गया फिफ्थ टाइप। नेक्स्ट आता है सिक्स्थ, coal और सेडिमेंट्री रॉक्स। coal की बात करते हैं मतलब फॉसिल आ गया। coal कैसे डेवलप हो गया? आज दुनिया में जहाँ पे भी कहीं पे coal, coal बेल्ट दिखाई दे रहे हैं, आप समझ लीजिए कि वहाँ पे लाखों सालों पहले कुछ डेंस फॉरेस्ट रहे होंगे। अब भूकंप की वजह से, अर्थक्वेक की वजह से, मड की वजह से, कोई भी कारण रहे नेचुरल डिजास्टर का, वो सब ऑर्गेनिक मैटर, वो फॉरेस्ट नीचे ज़मीन में दफन हो गए और under high pressure high temperature उसका coal के फॉर्म में कन्वर्शन हो गया। coal में ही जब और हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर आता है तब वहाँ पे डायमंड की डेवलपमेंट होती है। आपने ये पढ़ा होगा कहीं पे। इसीलिए जो हीरा है वो कोयले की खदान में ही मिलता है। मतलब ये सब क्या है, फॉसिल की एक डेवलपमेंट है। यहाँ पे इंडिया का मैप देखिए आप, इंडिया की मैप अगर देखते हैं तो ये हो गया तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, चंद्रपुर रीजन, फिर यहाँ पे Chhattisgarh, Orissa, Bangladesh, Jharkhand, north east India. अगर ये सब पार्ट देखते हैं तो यहाँ पे है coal बेल्ट। मतलब हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे पुराने टाइम पे कभी बहुत ही डेंस फॉरेस्ट रहा होगा। इस तरीके से coal भी मतलब क्या है, एक टाइप ऑफ फॉसिल है। लास्ट इज द amber. अगर आपको याद होगा कि जो हमारी फर्स्ट स्लाइड थी वो इस तरीके की इमेज को दिखाती थी। मतलब क्या है कि वो एक अंबर है। अब अंबर मतलब क्या कि प्री हिस्टोरिक टाइम में कुछ कोनिफेरस ट्रीज थे, वो कोनिफेरस ट्रीज कुछ रेजिन सिक्रेट करते हैं। आपने आज के टाइम पे अगर कहीं देखा होगा तो इस तरीके से इमेज देखी होगी। मतलब क्या कि प्लांट में से कुछ गम लाइक सब्सटेंसेस सिक्रेट हो रहे हैं। कोनिफेरस प्लांट्स में से जो ये जो गम लाइक सब्सटेंस सिक्रेट होते हैं इसको बोलते हैं रेजिन, और इसको फॉसिल की लैंग्वेज में एक टिपिकल टर्म है अंबर। जब कभी भी ऐसे गम के स्ट्रक्चर में कोई इंसेक्ट या फिर कोई प्लांट का पार्ट गिर गया, इसके ऊपर से फिर से इसके ऊपर से फिर से अगर कंटिन्यूस रेजिन amber की लेयर आती जाती है तो ये कम्प्लीटली बरी हो जाएगा और ये कभी भी फिर डिकम्पोज नहीं होता है, ये एज इट इज़ रह जाता है। अगर आपने जुरासिक पार्क मूवी देखी होगी तो उसमें फर्स्ट पार्ट में आपको ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देता है। ऐसे मॉस्किटो में से डीएनए निकाला जाता है और फिर किसी अफ्रीकन फ्रॉक के साथ में उसका कॉम्प्लेक्स बना के डायनासोर को बनाया जाता है, ऐसा उस मूवी में दिखाया गया है। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि लाखों करोड़ों साल पहले भी जो ऑर्गेनिज्म किसी रेजिन में, amber में दब गए, उनमें अभी भी हम सेलुलर स्ट्रक्चर देख सकते हैं। डीएनए मिलना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन फिर भी हम सेलुलर स्ट्रक्चर को स्टडी कर सकते हैं। इसकी वजह से amber को बोलते हैं fossil with in fossil. Actually ये जो रेजिन है ये इतने लाखों करोड़ों साल पुराना है, मतलब फॉसिल हो गया। और इस फॉसिल के अंदर भी हमको कोई लाइफ फॉर्म मिल रहा है, मतलब फिर से एक फॉसिल हो गया। So it is the fossil within fossil. इस तरीके से हमने types of fossilization, process and various steps involve देख लिया। अगर आपको कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। ये हमारा YouTube channel plant science forum. अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया तो इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.